आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Given question है the negation of P and not Q implies not P और Q। Okay, तो हमें इसका निगेशन फाइंड करना है। तो हमें यहाँ पे कहीं दे रखा हो basically A implies B, okay, और अगर इसका हमें क्या है यहाँ पे निगेशन फाइंड करना हो, ठीक है, तो इसका डायरेक्टली निगेशन तो हम फाइंड नहीं कर सकते, तो इसके इक्विवेलेंट हम लिख लेंगे। इसके इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, ये तो है निगेशन तो है ही, ठीक है। अब ए इम्प्लाइज बी, इसके इसके इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा नॉट ए, ओके, ये हो जाएगा नॉट ए और बी, ओके, नॉट ए और बी, ओके। तो फाइनली ये क्या हो जाएगा, निगेशन ऑफ निगेशन ए, तो ये क्या हो जाएगा A by using the De Morgan law, और ये हो जाएगा एंड निगेशन बी, ओके। तो यही फॉर्मूला हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ये क्या है, जो पी एंड नेगेशन क्यू जो हमें दे रखा है, ये क्या है, ये मान लिया मैंने ए, ओके, और ये क्या है इम्प्लाइज बी, ठीक है। तो इसका यहाँ पे बेसिकली क्या, अगर नेगेशन हम फाइंड करेंगे तो क्या हो जाएगा ए, तो ए की ये जो दे रखी है ए की जगह इसको तो हम एज इट इज रखेंगे, that is P and not Q, okay, और ये हो जाएगा यहाँ पे एंड, और ये क्या हो जाएगा नेगेशन ऑफ बी, तो ये जो दे रखी है वैल्यू बी की जगह इसका हो जाएगा यहाँ पे नेगेशन ऑफ इसका बी, तो बी की जगह क्या है यहाँ पे हम नेगेशन ऑफ पी और क्यू, ओके, तो ये हो जाएगा P and not Q, okay, और ये एंड और negation of negation P by using the De Morgan law, ये क्या हो जाएगा यहाँ पे पी और ये हो जाएगा and and not Q, okay. अब यहाँ पे क्या है पी एंड नॉट क्यू ये है and P and not Q है, अब दोनों का अगर हम एंड लेंगे तो सेम ही आएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा यहाँ पे P and not Q, okay. अब ये पी एंड नॉट क्यू, ठीक है, एक तो हमारा आंसर ये हो जाएगा। अगर इससे आगे अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये बेसिकली क्या है पी एंड नॉट क्यू की फॉर्म, जैसे हमने ये लिखी थी ए एंड नॉट बी की फॉर्म है, तो इसको क्या लिख सकते हैं ए इम्प्लाइज बी का नेगेशन, तो इसको भी हम basically by using this concept यहाँ पे हम लिख सकते हैं negation of P implies Q, okay. अब इसको हम अगर अपने ऑप्शन में चेक करेंगे then option first is our right answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।